कुट्टों को लंबे सम्माई और भविश्य में पालतू जानौर के रुप में इंसान काफी पसंद करता है। इंसानों और कुट्टों के बीच का लगाव दूसरे जानौरों से काफी गहरा होता है। एक दूसरे की भावनाओं को काफी बखो भी समझते हैं। लेकिन कई ऐसे कुट्टों की नसले हैं जो काफी खतरनाक मानी जाती है। कई देश में कई नसले ले जाना मना है। वहां के स्थानिय लोगों में काफी खतरा माना जाता है। खराब ट्रेनिंग और इसे माहौल में रखने के करण उस प्रजादिया काम कुत्तों की नसलों से काफ़ी खतरनाक हो जाती है। आज इस वीडियो में हम ऐसी ही प्रजादियों के बारे में बताएंगे जो दुनिया में सबसे खतरनाक कुत्तों की नसले मानी जाती है। अमेरिकन पिटबूल अमेरिकन पिटबूल एक जुजारू नसले है जो लबबक किसी भी दुस्मन को भारनेक समता रखता है। देखने में काफे दमदार और धरावने होते है। इस कुत्ते की गलत परवरिष खुद मालिक और रहगीरों के लिए काफी खतरनाक माना जाता है। यह अमेरिका में काफी लोगप्रिय नसले है लेकिन यूरोपियों देशों में बहुत कम पाया जाता है। यह नसल यूरोपियों देशों में प्रतिबंदित कुत्तों की नसलों की लिस्ट में रखी जाती है। अंतरस्ट यो पालतू जानवरों के कानुन के मताबिक यह नसल प्योग्यों माने जाती है। दूसरे जनवरों के मुकाबले इंचानों पर ज्यादा आक्रमक होता है। इस नसल के डोप को डोप सोवत वहां के स्प्रति स्प्रधा में ले जाना मना है। पिडबुल का इस्तमान आज भी कुट्तों की लडाईयों में किया जाता है। ये सभी कारण पिडबुल को दुनिया के सबसे खतरनाक कुट्तों की नसलों में जाना जाता है। इसका सबाब बहुत आक्रमक होता है। इसलिए इसको पालना भी एक चुनोती बन जाता है। दूसरे नंबर पर आता है रोडविलर। रोडविलर अमियेका के कुछ खतरनाक नसलों में से एक है। रोडविलर एक आक्रमक नसलों है। इस नसलों को मवेशियों के जून के लिए और सुरुकसा के लिए पसंद किया जाता है। सर्स और हेस्क्यू टीम का भी पसंद करती है। इनका ताकत वर शरी सामने वाले दुस्वनों पर भारी भड़ता है। रोडविलर को पुला महल और बड़ी जग चाही होती है। इसे ज्यादा तनाव में ना आए। गल्लट ट्रेनिंग और कड़ाब महल में रखने के कारण रोडविलर अपने मालिकों को पर ज़्यादा अक्रमक होने की खट्णाओं में लिए बदनाम है। इन्हें वह वियती ज़्यादा पसंद करते हैं। जो अकले रहना चाहते हैं। रोडविलर काफी वफदार माना जाता है। सुरक्षा के मामले में अपने मालिक और परिवार की सुरक्षा के लिए जो भी आवज सथ्या है ये खट्वा करता है। जनवियों को ज़्यादा पसंद नहीं करता। अमेरिका के पूलिस और засुरक्षा करमियों में ये नसब काफी पसंद की जाती है। तीसरी हमारी लिस्ट में आता है चिहुआ आउवा, चिहुआ आउवा कि नसल दुनिया के सबसे चोटो कुटो के रूप में जानी जाती है, दिखने में बले ही ये चोटा और प्यारा सा लगे, पर ये काफ़े आक्रमक सभाव का होता है, और जने भी और दूसरे कुटो को प सबसे चोटा लगे, पर इसका सभाव काफ़े आक्रमक और घुसेल होता है, जर्मन सेफल्ड, जर्मन सेफल्ड, अपने मालिक के प्रतिकाफ़े वफदार होते हैं, खत्रा महसूस होने पर आक्रमक हो जाते हैं, ये अनसल जर्मनी में 1810 में मौईशियों को देखरक के दूसरा सबसे लोगप्रिय नसल मानी जाती है, ये एलेस्टीन के रूप में भी जानी जाती है, ये दुनिया भर के पुलिस कर्मियों और सुरक्सा बलों में काफी लोगप्रिय नसल मानी जाती है, दुनिया के कई जैसू में ये काफी लोगप्रिय नसल है, इस नसल को गुद्धिमान नसल है यही कारण है कि अप्राजियों को खोजने और पकड़ने के लिए प्रसिसित किया जाता है अगर इस नसलों को सही ट्रेणिंग दी जाये तो यह काफी सामाधिक और मिलनसार होते हैं हमारी अगली नसल है चाओ चाओ यह नसलों भध्यव आकार की होती है इन कुट्टों का सरी घने बार और मोटे फर से ठका होता है इसके सरीर का रंग लाल काले निले क्रीम या दालशिनी रंगों में देखने को मिलते हैं इस नसल की उत्पत्ति के बारे में कुछ ज्याजा मालूम नहीं है माना जाता है कि यह चीनिन और बंगोलिया में सिकारी कुट्टों के रूप में लोग पालते थे यह 20 मी सत्ताब्दी में अमेरिका में काफे लोगवियों बने जब राष्टपटी केलिविन कुली चावशाव डोग रख थे थे चावशाव नसल समाजिक नहीं है विशसोगियों का कहना है कि इस कुट्टे को ट्रेन करना भी काफी मुश्किल है अजनवियों से दूर रहते हैं दूसरी नसलों के मुकाबले डोबर्मेन पिंचर डोबर्मेन निडर नसल का कुट्टा है जिसे अकसर पूलिस और विशसेगे दल इस्तमाल करते हैं अगर इसकी सही तरीके से देखबल ना हो तो ये काफी आकरमग होते हैं इसकी देखबल भी काफी चटिल होती है इस नसल भी खासियत है और जन्योबियों से दूर रहते हैं इस नसल के ज्यादधर कुट्टे काले और सुनेहरे रंगों में देखने को मिलते हैं डोबर्मेन को विक्सित करने का सरई जन्मरनी के नागरिक काल डोब बर्न को दिया जाता है वो अपनी यात्राओं में एक ऐसे कुट्टे को रखना चाते हैं जो उनकी सुरक्सा कर सके अपने मालिक के प्रती काफी वफ़ादारों सुरक्सा का भाव रखते हैं इसलिए काफी लोग इसे पसंद करते हैं खत्रा होने पर काफी आकरमक भी हो जाते हैं इसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजी और लाइक कीजी हम जानवरों से दूड़े वीडियो लाते रहते हैं